हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों मैं हूं CA Pankaj sarawagi और आज की वीडियो जो है वो CMA Foundation, Inter and Final तीनों ही लेवल्स के लिए है और स्पेशली उन बच्चों के लिए ये है जिन्होंने अभी जून 2024 में एग्जाम्स दिए। देखो एग्जाम्स हमारे सबके हो चुके हैं, CMA Foundation, Inter and Final. I hope आपके एग्जाम अच्छे गए होंगे, आपका अच्छा रिजल्ट आए। लेकिन अब सोचने वाली बात यह है कि सर CMA Foundation के जो बच्चे हैं एग्जाम हो चुके हैं, अप्रॉक्स अप्रॉक्स मैं बात करूं इलेवेंथ जुलाई के आसपास आपका रिजल्ट आने वाला है। CMA Foundation के बच्चों का इलेवेंथ जुलाई के आसपास रिजल्ट आने वाला है। एज पर इंस्टीट्यूट ने जो डेट शीट दी थी उसमें उन्होंने लिखा कि इलेवेंथ जुलाई को हम रिजल्ट डिक्लेयर कर देंगे, तो हम यही मान के चल रहे हैं कि इलेवेंथ जुलाई के आसपास आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। लेकिन ट्वेंटियथ जून, आज ये वीडियो आप देख रहे होंगे ट्वेंटी फर्स्ट जून को, तो ट्वेंटी फर्स्ट जून और इलेवेंथ जुलाई के बीच में बीस दिन है। देखो बीस दिन क्यों वेस्ट किए जाए? CMA Foundation जो है, CMA Foundation में हम सबको पता है कि रिजल्ट काफी अच्छा आता है। इवन मैं बात करूं रिजल्ट ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट नाइंटी परसेंट प्लस में रिजल्ट आपको देखने को मिलता है और आपने एग्जाम दिए हैं, आपको आइडिया लग गया होगा कि सर मैं क्लियर कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा, या कर पाऊंगी या नहीं कर पाऊंगी। तो देखो ये जो ट्वेंटी डेज है इनको वेस्ट करने का कोई फायदा नहीं। क्यों? क्योंकि आपका रिजल्ट आएगा इलेवेंथ जुलाई को और इंस्टीट्यूट आपको अलाउ करता है कि आप दिसंबर में एक ग्रुप में अपीयर कर सकते हो, फर्स्ट ग्रुप सेकंड ग्रुप जैसे आपकी मर्जी हो वैसे आप एक ग्रुप में अपीयर कर सकते हो, या फिर जून दो हज़ार पच्चीस में जाते हो तो बहुत ग्रुप में अपीयर कर सकते हो। तो कहीं ना कहीं इन ट्वेंटी डेज को सेव करके चलो, तो वेस्ट मत करो टाइम, स्टार्ट कर दो अपनी प्रिपरेशन किसी भी ग्रुप के लिए, किसी भी एक ग्रुप के लिए। मैं नहीं कहूंगा कि बहुत ग्रुप के लिए आप क्लासेस अभी से स्टार्ट कर दो। हाँ, अगर आपका प्लान है रैंक की साइड में कि सर मुझे तो बहुत ग्रुप देने हैं, जून पच्चीस में देने हैं, रैंक के लिए जाना है, या फिर बोथ ग्रुप ही आपका टारगेट है, तो फिर आप बोथ ग्रुप के लिए प्रिपरेशन कर सकते हो। अदरवाइज मैं फिलहाल सजेस्ट करूंगा कि आप एक ग्रुप के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, एक ग्रुप के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए और अपीयर कीजिए दिसंबर दो हज़ार चौबीस के एग्जाम में। अगर आप बोथ ग्रुप का टारगेट लेकर चल रहे हो, बोथ ग्रुप की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और अपीयर कीजिए जून दो हज़ार चौबीस के एग्जाम में। तो सिंपल सी बात CMA Foundation वालों के लिए GUIDANCE ये है मेरी तरफ से कि ये जो ट्वेंटी डेज है वेस्ट बिल्कुल मत करो और आप जल्दी से जल्दी सर्च करके अपनी क्लासेस Inter की स्टार्ट कर दीजिए। क्लासेस हमारी भी मैं आपको बताने वाला हूं, थोड़ा सा वीडियो को आगे जाके आप देख सकते हो। CMA Inter की क्लासेस काफी अच्छी फैकल्टीज, एक्सपर्ट फैकल्टीज हमारे यहाँ पे अवेलेबल है, आप क्लासेस ले सकते हो। और फेस टू फेस चाहिए दिल्ली में मिल जाएगी आपको, लाइव क्लासेस चाहिए ऑल ओवर इंडिया वो भी मिल जाएगी, और प्री रिकॉर्डेड क्लासेस आपको चाहिए वो भी मिल जाएगी। मतलब मोड ऑफ क्लासेस क्या आप पे डिपेंड करता है आपको क्या मोड ऑफ क्लासेस चाहिए, उसी मोड में आपको क्लासेस हम प्रोवाइड करवा देंगे। बात करूं मेनली CMA Inter वाले बच्चों की, सर CMA Inter में काफी सारा बच्चा ऐसा होगा जिसने एक ग्रुप में अपीयर किया होगा, ग्रुप वन में अपीयर किया होगा या फिर ग्रुप टू में अपीयर किया होगा, दोनों में से किसी एक ग्रुप में अपीयर किया होगा और दूसरा ग्रुप उनका पेंडिंग है। पेंडिंग है मतलब दूसरा ग्रुप उनका क्लियर नहीं है अभी, जो कि वो प्लान कर रहे होंगे दिसंबर 2024 में देने के लिए। अब देखो, अगर आपने कोई भी ग्रुप दिया है, सिचुएशन तो दो ही हो सकती है, या तो आपके पेपर अच्छे गए होंगे या फिर पेपर अच्छे नहीं हुए होंगे। और मेरा ये मानना है 90% प्लस स्टूडेंट्स को ये पता होता है कि हमारे पेपर कैसे गए हैं, क्लियर होने के क्या चांसेस हैं। अगर आपके पेपर अच्छे गए हैं, आपको लग रहा है कि सर चारों पेपर अच्छे गए हैं, हम क्लियर कर जाएंगे, तो आप सेकंड ग्रुप के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। सेकंड ग्रुप का मतलब है जो भी आपका दूसरा ग्रुप बचा हुआ है, अगर आपने ग्रुप वन के एग्जाम दिए हैं तो दिसंबर 24 में आप सेकंड ग्रुप देंगे, उसकी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि आपका जो रिजल्ट है CMA Inter का जो रिजल्ट है वो आएगा अप्रॉक्स अप्रॉक्स ट्वेंटी फर्स्ट या ट्वेंटी सेकेंड अगस्त को। ध्यान देना, ट्वेंटी फर्स्ट या ट्वेंटी सेकेंड अगस्त को। सर अभी तो ट्वेंटी फर्स्ट जून ही है, जुलाई और अगस्त दो महीने आपके पास बचे हुए हैं। दो महीने वेस्ट करने का तो कोई मतलब बनता ही नहीं है प्रोफेशनल एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो प्रोफेशनल लेवल के स्टूडेंट्स हो आप, दो महीने का वेस्टेज तो हम सोच भी नहीं सकते। सर दो महीने में तो हम कोशिश ये करते हैं कि जो हम प्रिपेयर कर रहे हैं उसको 50% कंप्लीट कर लिया जाए। तो कोई सेंस नहीं बनता कि मैं रिजल्ट का पहले वेट करूं कि मेरा ग्रुप क्लियर हो जाए उसके बाद मैं नेक्स्ट ग्रुप के लिए प्रिपरेशन करूं। सर अगर अगस्त में स्टार्ट करोगे, दिसंबर तक आप अपनी क्लासेस ही कवर नहीं कर पाओगे, तो फिर पेपर तो कहां से दोगे। तो इन एनी केस आपको ये दो महीने वेस्ट नहीं करने हैं। अगर आपने फर्स्ट ग्रुप दिया है, इमीडिएट बेसिस पे सेकंड ग्रुप की क्लासेस स्टार्ट कर दीजिए, प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हो, सेल्फ स्टडी करना स्टार्ट कर दो। अगर आपने सेकंड ग्रुप के पेपर दिए, फर्स्ट ग्रुप आपका रहता है अभी, तो फर्स्ट ग्रुप की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। क्लासेस का अभी मैं आपको बता दूंगा क्या है। और अगर आपके पेपर अच्छे नहीं हुए हैं तो देखो अगेन मैं कहूंगा टाइम वेस्ट करने का कोई फायदा नहीं है। अगर आपके पेपर अच्छे नहीं हुए हैं तो आपने जो ग्रुप दिया है उसी की प्रिपरेशन दोबारा स्टार्ट कर दीजिए, उसी की प्रिपरेशन दोबारा स्टार्ट कर दीजिए। अब होगा क्या, आपने जो ग्रुप अभी दिया है आपने पढ़ा तो होगा थोड़ा बहुत, तो आपका टारगेट ये होना चाहिए सर जब तक ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त आएगा तब तक मेरा टारगेट ये होना चाहिए कि मैंने जो पढ़ा है, जो मेरा रह गया था वो उसको मैं रिवाइज कर लूं अच्छे से, उसको मैं रिवाइज कर लूं अच्छे से। अब अगर अपना पॉजिटिव रिजल्ट आ जाता है, से एग्जांपल फर्स्ट ग्रुप का, वैसे तो आप अगर सोच के चल रहे हो नहीं क्लियर होगा तो देखो ऐसा कोई चमत्कार नहीं होने वाला कि भाई पेपर अच्छे नहीं गए फिर भी पेपर क्लियर हो जाए। तो आप सिंपल सी बात है उसी ग्रुप को कवर करो 21 अगस्त तक।
उसके बाद आप अपना माइंड मेकअप उस टाइम पे करना कि सर ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त तक मैंने जो प्रिपेयर अगेन वाली ये स्ट्रेटजी फॉलो करी थी, कितना परसेंट आप कंप्लीट कर चुके हो। आपकी हो सकता है फर्स्ट ग्रुप की प्रिपरेशन अच्छी थी, आपने जो भी ग्रुप दिया उसकी प्रिपरेशन आपकी ठीक थी, बट पेपर किसी वजह से अच्छे नहीं गए, तो सर दो महीने में तो उसको कवर कर डालोगे आप। और उसके बाद अपने पास अगस्त के बाद सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और अपने एग्जाम अप्रॉक्स अप्रॉक्स दस ग्यारह दिसंबर तक होते हैं, मतलब साढ़े तीन महीने और बचते हैं। तो अगर आपको लगता है कि सर जो ग्रुप मैंने दिया था उसको तो मैंने अच्छे से रिवाइज कर लिया है, तो आप नेक्स्ट ग्रुप की प्रिपरेशन पे ध्यान दो आगे जो तीन साढ़े तीन महीने बचे, आप बोथ ग्रुप के लिए भी प्रिपेयर कर सकते हो। और अगर आपको लगता है सर कोई एक आध पेपर मेरा खराब हो गया जिसकी वजह से मेरा ग्रुप नहीं निकलेगा, तो ठीक है, स्पेशली उन पेपर्स की प्रिपरेशन आप दोबारा करो जो पेपर आपके अच्छे नहीं हुए थे, जो पेपर आपके अच्छे नहीं हुए थे उसकी प्रिपरेशन पे ध्यान दो, और साथ में आप जो अनदर ग्रुप आपका बचा हुआ है उसको भी स्टार्ट कर दीजिए। क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है देखो कि चार पेपर ऐसे एग्जाम्पल से एग्जाम्पल क्या चार पेपर है ही, उसमें से तीन पेपर ठीक हो गए, एक पेपर खराब हो गया, और वो एक ऐसा खराब हो गया कि भाई मेरी उम्मीदें सारी मिट गई कि इस बार तो क्लियर नहीं होने वाला। तो मेरा टारगेट ये होना चाहिए उस एक पेपर को स्टार्ट कर दूं, साथ में जो दूसरा ग्रुप बचा हुआ उसको स्टार्ट कर दूं। तो अगर आपने एक ग्रुप दिया है, टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करना, पेपर अच्छे हुए हैं दूसरे ग्रुप की प्रिपरेशन में लग जाइए, पेपर अच्छे नहीं हुए हैं उसी ग्रुप की प्रिपरेशन में दोबारा से लग जाइए। और अगर कोई स्पेशली आपका कोई एक आध पेपर खराब हो गया तो उस पेपर को प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दीजिए, साथ में दूसरा जो ग्रुप बचा हुआ है उसकी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। मेरा सजेशन है, बाकी देखो आप मानो या ना मानो वो आपकी मर्जी है, but this is guidance from my side, my opinion. मुझे 15 इयर्स का एक्सपीरियंस है इस फील्ड में, 2009 से मैं टीच कर रहा हूं, तो मैंने हर तरीके का बच्चा इंडस्ट्री में देखा है, हर तरीके की प्रॉब्लम फेस करते हुए बच्चे को देखा है। तो उसी बेसिस पे, उसी एक्सपीरियंस के बेसिस पे मैं आपके साथ ये गाइडेंस प्लान जो है, स्ट्रेटजी प्लान जो है वो डिस्कस कर रहा हूं। बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे CMA Inter के, बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे CMA Inter के जिन्होंने एक ग्रुप के पेपर दिए, ध्यान देना, पेपर एक ग्रुप के दिए हैं, लेकिन जो दूसरा पेपर है वो उनका या तो दूसरा जो ग्रुप है वो या तो उनका क्लियर है, से एग्जांपल आपने फर्स्ट ग्रुप के पेपर दिए, सेकंड ग्रुप ऑलरेडी क्लियर्ड आपका, या फिर सेकंड ग्रुप के पेपर आपने दिए, फर्स्ट ग्रुप ऑलरेडी क्लियर्ड आपका, या फिर हो सकता है आपने बहुत ग्रुप के पेपर दिए। अगेन सिचुएशन वही है, देखो आप अपने पेपर को एनालाइज करो, या तो आपके पेपर अच्छे हुए हैं या फिर पेपर अच्छे नहीं हुए।
अगर पेपर आपके अच्छे नहीं हुए, फिर से मैं कहूंगा इसी सिचुएशन में आप, अगर आपके पेपर अच्छे नहीं हुए हैं दोबारा से स्टडी स्टार्ट कर दो। दो महीने वेस्ट करने का कोई फायदा नहीं है आपको। पहले मैं रिजल्ट का वेट करूंगा, उसके बाद देखता हूं क्या करूंगा। तो पहले तो दो महीने वेस्ट करोगे रिजल्ट का वेट करने में, फिर क्या करूंगा सोचने में दस दिन और वेस्ट करोगे, तो कोई बेनिफिट नहीं होने वाला उस चीज का। अगर आपको लगता है आपके पेपर अच्छे नहीं हुए हैं, दोबारा से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। और अगर आपका कोई पेपर स्पेसिफिकली खराब हुए हैं, एक या दो पेपर, तो उस पर कॉन्सेंट्रेट करना स्टार्ट कर दो, उसकी स्टडी आप स्टार्ट कर दो। सेल्फ करनी है सेल्फ करो, क्लासेस लेनी है तो क्लासेस का मैं आपको अभी बता रहा हूं कि किस तरीके से आप क्लासेस हमारी अवेल कर सकते हो, रीजनेबल प्राइसेस पे अवेल कर सकते हो। मोड काफी सारे अवेलेबल हैं, रिकॉर्डेड क्लासेस जो कि बेस्ट ऑप्शन रहता है, इसके अलावा लाइव क्लासेस का भी आप ऑप्शन ले सकते हो और फेस टू फेस में भी जा सकते हो, क्योंकि कम टाइम में जब आपको कवरेज करनी होती है तो recorded classes are the best classes. Simple सी मैं बात करूं तो लाइव क्लासेस सर पांच से छह महीने लगेंगे किसी भी सब्जेक्ट को कवर करने में, फेस टू फेस में सिमिलर पांच से छह महीने किसी भी सब्जेक्ट को कवर करने में लगते हैं। अगर आपने बहुत ग्रुप दिए हैं, आपका एक एक ग्रुप क्लियर है, दूसरे के आपने पेपर दे दिए, तो सर मेरे पास पढ़ने के लिए अभी कुछ नहीं है। मैं ये बिल्कुल नहीं कहूंगा आप CMA Final की स्टडी स्टार्ट कर दो, नहीं, अभी नहीं करो। आप इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट करो, क्योंकि आपको CMA Inter बोथ ग्रुप के बाद ट्रेनिंग करनी है। तो सर ट्रेनिंग के लिए इंटरव्यू फेस करना है और इंटरव्यू की प्रिपरेशन आपको स्टार्ट कर देनी चाहिए। इंटरव्यू की प्रिपरेशन का मतलब है अपने आप को अपडेट रखो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के रिगार्डिंग, टैक्सेशन के रिगार्डिंग, और आपके लिए कॉस्टिंग भी काफी इंपॉर्टेंट है, तो कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वगैरह के रिगार्डिंग, इनके रिगार्डिंग आप अपडेट रखो अपने आप को। कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को थोड़ा डिटेल में पढ़ लो, जो अभी तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ा था, अभी इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ो। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थोड़ा और डिटेल में पढ़ लो, टैक्सेशन थोड़ा और डिटेल में देख लो, और साथ ही साथ ट्रेनिंग के लिए सर्च भी स्टार्ट कर दो कि सर जैसे ही मेरा रिजल्ट आएगा और मैं ट्रेनिंग के लिए जाऊंगा तो मैं कहां कहां जाऊंगा, अपना सीवी वगैरह प्रिपेयर करके रख लो, रेज्यूमे वगैरह बना के रख लो। हो सके तो कुछ फर्म्स, कुछ कंपनी में होके आ जाओ, ताकि अगर आपको कोई अभी से काम पे रखने को तैयार है, भाई आप एक सीएमए फर्म में जाना चाह रहे हो तो आप सर्च स्टार्ट कर दो। आपको लगता है यार ये अच्छी फर्म है, आप उनको यहाँ कुछ दिन काम पहले ही कर लो, ट्रेनिंग से पहले ही, कोई बुराई वाली बात नहीं है। इससे क्या है, इससे आपको कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस ही मिलेगा। तो टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करना। अगर आपने एक ग्रुप पहले क्लियर्ड है, दूसरा ग्रुप दिया है या फिर बहुत ग्रुप दिए, पेपर अच्छे हुए हैं, सर इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो, ट्रेनिंग के लिए सर्च स्टार्ट कर दो, और ट्रेनिंग अगर पहले ही मिल जाती है रिजल्ट से, स्टार्ट कर दो, स्टार्ट कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। पॉजिटिव रिजल्ट आया कंटिन्यू कर लेना, बाई चांस भगवान ना करे नेगेटिव रिजल्ट आ गया अच्छे पेपर होने के बाद भी, तो दोबारा से आपको प्रिपरेशन स्टार्ट करनी पड़ सकती है।
पेपर अच्छे नहीं हुए, मैं फिर से वही कहूंगा, स्टडी अपनी स्टार्ट कर दो। दो महीने ढाई महीने तक रिजल्ट का वेट करने का, टाइम वेस्ट करने का कोई भी बेनिफिट नहीं होने वाला, क्योंकि होगा क्या, जब अगस्त आ जाएगा, पेपर अच्छे हुए नहीं, अगस्त में, अगस्त एंड में रिजल्ट आता है अपना, और उस टाइम पे आपको लग, पता लगता है सर क्लियर नहीं हुआ, तो आप दिसंबर के लिए प्रिपरेशन करने की सोच नहीं सकते। और अगर करते भी हो तो वही आधी अधूरी प्रिपरेशन फिर से करोगे दिसंबर तक, क्योंकि टाइम कम बचता है, फिर से वही आधी अधूरी प्रिपरेशन के बेसिस पे एग्जाम दोगे तो कॉन्फिडेंस नहीं बन पाएगा एग्जाम देने में, कॉन्फिडेंस नहीं बन पाएगा। और अगर आप CMA Final के स्टूडेंट हो तो भी आपके सामने सेम सिचुएशन है Inter स्टूडेंट वाली। हो सकता है आपने एक ग्रुप में अपीयर किया हो, ग्रुप थ्री या ग्रुप फोर, लेकिन जो दूसरा ग्रुप है अपना पेंडिंग रहता है, रिमेनिंग है सर, तो सिंपल सी बात है ना, उसकी प्रिपरेशन स्टार्ट करो अगर आपके पेपर अच्छे हुए हैं तो। अगर आपने ग्रुप थ्री दिया है तो ग्रुप फोर की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो, ग्रुप फोर दिया है ग्रुप थ्री की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। आप कहते हो सर पेपर हो गए खराब, पेपर खराब हो गए तो दो महीने फिर से वेस्ट करने का कोई फायदा नहीं है बच्चों, दोबारा से स्टडी स्टार्ट कर दो। जिस पेपर में लगता है कि ये पेपर ज्यादा खराब हुआ मेरा, जिसकी वजह से मेरा ग्रुप रुकेगा, तो आप उस स्पेशली उस पेपर पे प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। अगेन पॉलिसी अपनी वही है कि सर दो महीने जो रिजल्ट आने में लगेंगे उसमें अपने को ये प्रिपेयर कर लेना है। दो महीने के बाद आप अपने आपको एनालाइज करना जब रिजल्ट आए तब कि सर कितना पानी में हो आप, कितनी प्रिपरेशन कर चुके हो इस वाले पार्ट की। आपको लगता है सत्तर अस्सी परसेंट प्रिपरेशन हो चुकी है मेरी, गो फॉर नेक्स्ट ग्रुप ना। साढ़े तीन महीने बचे हुए हैं, रिस्क ली जा सकती है साढ़े तीन महीने में उस ग्रुप के लिए। और अगर आप CMA Final के स्टूडेंट हो, आपका या तो एक ग्रुप क्लियर्ड है, ग्रुप थ्री क्लियर्ड है, फोर में आपने पेपर दिए है, या फोर क्लियर्ड है, थ्री में आपने पेपर दिए है, या फिर इस बार आपने बहुत ग्रुप दिए है। सर अगर पेपर अच्छे नहीं हुए तो एक ही बात मैं बार बार बोलूंगा, टाइम वेस्ट मत करो, प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो और स्पेसिफिकली उन पेपर पे ज्यादा कॉन्सेंट्रेट करो जिन्होंने आपको ज्यादा परेशान किया है। अंदर से मतलब फील ये आना चाहिए कि अगर बाई चांस मैं कहता हूं एससीएम है, आपको एससीएम ने परेशान किया है, तो बोल दो एससीएम को कि मैं तुझे परेशान कर दूंगा। अगर आपके इस बार ट्वेंटी मार्क्स आते हैं तो नेक्स्ट टाइम एटी प्लस लेके आऊंगा, नाइंटी प्लस लेके आऊंगा, लेकिन लेके तो आऊंगा, लेकिन लेके तो तभी आ पाऊंगा ना जब प्रिपेयर कर दूंगा, दोबारा से प्रिपरेशन करूंगा। तो दोबारा से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो, इक्कीस इक्कीस अगस्त तक कोशिश करो, जब तक रिजल्ट आए इक्कीस बाईस तेईस जो भी है रिजल्ट आए तब तक इसको कंप्लीट कर लो पहले से ही, ताकि बाद में हम अपना बेस्ट दे सके दिसंबर एग्जाम के लिए।
अगर आपके पेपर अच्छे हुए हैं CMA Final के, बोथ ग्रुप या फिर जो रिमेनिंग ग्रुप था उसके, तो फिर अगेन मैं कहूंगा टाइम वेस्ट करने का कोई फायदा नहीं है। आप अपने इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि जैसे ही रिजल्ट आएगा कैंपस इंटरव्यू या फिर जॉब या फिर जो भी आप जिस भी ऑप्शन में जाना चाहते हो उसके लिए अपने को जाना है, मेनली जॉब वगैरह में आपको जाना है, तो सर इंटरव्यू की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। अगेन वही अपडेट रहो, इंटरव्यू की प्रिपरेशन करना मतलब अपने आप को अपडेट रखो, टैक्सेशन के रिगार्डिंग, कॉस्टिंग के रिगार्डिंग, इनडायरेक्ट टैक्सेशन के रिगार्डिंग, एससीएम के रिगार्डिंग, ठीक है, ये जो सीएस वगैरह कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, क्योंकि मेन आपके इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से यही सब पूछा जाता है। साथ में जॉब के लिए सर्च भी स्टार्ट कर दो। जब पेपर अच्छे हुए हैं, पता है कि जैसे ही रिजल्ट आएगा, जैसे ही रिजल्ट आएगा मुझे तुरंत जॉब के लिए अप्लाई करना है, अच्छा सा सीवी बनाओ, सर्च कर दो, अभी से जॉब के लिए सर्च कर लो। आपने अगर जहां से ट्रेनिंग करी है वहां पे आपके लिए ऑप्शन अभी भी अवेलेबल है, आप वहीं पे आगे काम कंटिन्यू कर सकते हो। जॉब अगर आपको पहले ही ऑफर आ रहा है, ज्वाइन कर लो अगर अच्छी जॉब है तो। तो टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करना इस दो महीने का। आपको यहाँ पे इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करो या फिर जॉब के लिए सर्च स्टार्ट कर दो, पहले ही ऑफर आ रहा है सर जॉब ज्वाइन भी आप कर सकते हो। क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं CMA Inter both group एक फर्स्ट अटेम्प्ट में निकाला, अब उन्होंने बोथ ग्रुप दे दिए फाइनल के, तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट देखो कंपनी वालों को भी लगता है कि भाई बच्चे का अगर पास्ट परफॉर्मेंस अच्छी है तो मे बी आगे भी उसी तरीके से चल रही होगी, तो वो जॉब पहले भी ऑफर कर देते हैं नॉर्मली। तो सिंपल सी बात है, आपके पेपर अच्छे हुए हैं, इंटरव्यू की प्रिपरेशन करो, जॉब के लिए सर्च, पेपर अच्छे नहीं हुए सर दोबारा से स्टडी स्टार्ट कर दो, ग्रुप थ्री ग्रुप फोर जो बहुत ग्रुप दिए आपने दिए हैं, जो पेपर ज्यादा खराब हुए हैं उन पे पहले कॉन्सेंट्रेट करो। कोशिश ये रहनी चाहिए जिस पेपर ने मुझे परेशान किया है उस पेपर को नेक्स्ट टाइम मैं परेशान करके छोड़ूंगा, कोशिश हमेशा देखो यही होनी चाहिए। तो स्ट्रेटजी आपकी यही होनी चाहिए। सिंपल सी बात यह है सर टाइम वेस्ट नहीं करना, अपने को नेक्स्ट स्टेप की प्रिपरेशन जो है वो स्टार्ट करनी है। एग्जाम हुए दो तीन दिन हो चुके हैं, रेस्ट ले लिया आपने, देखो किसी बच्चे को ज्यादा रेस्ट करने की आदत है एक दो दिन और ले लो, but as soon as possible जो है आपको आगे नेक्स्ट स्टेप के लिए प्रिपेयर हो जाना चाहिए। बात आती है सर क्लासेस की, तो क्लासेस जो है वो हम CA CMA Foundation classes हम CMA Foundation Inter Final हर एक लेवल पे प्रोवाइड कराते हैं। हमारी जो क्लासेस है, देखो क्लासेस की अगर मैं बात करूं, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो क्लासेस के लिए, रिकॉर्डेड क्लासेस के लिए भी कांटेक्ट कर सकते हो, आप हमें लाइव क्लासेस के लिए भी कांटेक्ट कर सकते हो।
आप हमें फेस टू फेस क्लासेस के लिए भी कांटेक्ट कर सकते हो अगर आप दिल्ली में रहते हो या दिल्ली में क्लासेस लेना चाहते हो तो। तीनों मोड के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो, जो भी मैं आपको डिटेल वगैरह बताऊंगा अभी उसके अकॉर्डिंगली। लेकिन अगर मैं रिकॉर्डेड क्लासेस की बात करूं तो सर रिकॉर्डेड क्लासेस में हमारा जो स्पेसिफिकेशन है वो ये है कि आपको अनलिमिटेड व्यूज मिलेंगे, अनलिमिटेड व्यूज मिलेंगे। आप एक वीडियो को पांच बार देखना चाहते हो, दस बार देखना चाहते हो, सौ बार देखना चाहते हो, देखो कोई लिमिट नहीं है। दूसरा ऑप्शन जो कि बेस्ट ऑप्शन हम आपको प्रोवाइड कराते हैं, देखो हर बच्चे की अफोर्डेबिलिटी अलग अलग है, हर बच्चे की अफोर्डेबिलिटी अलग अलग है। एक बच्चा हमें स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट फाइनेंस Final की क्लासेस के लिए आठ हजार का जो हमारा प्राइस है विदाउट बुक, वो भी पे करने को तैयार है। विद बुक अगर मैं बात करूं तो आठ हजार सात सौ रुपए है, वो भी अफोर्ड कर सकता है। एक बच्चा चाहता है सर स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट में केवल दो हजार रुपए में कवर करूं विदाउट बुक्स, बुक्स के साथ मैं सत्ताईस सौ रुपए में कवर करना चाहता हूं। आपकी अपनी परफॉर्मेंस, आपकी अपनी कैपेबिलिटी पे डिपेंड करता है। हम आपको वैलिडिटी ऑप्शन प्रोवाइड करा रहे हैं one month, two month, three month, दिसंबर चौबीस और जून पच्चीस। सर पांच वैलिडिटी ऑप्शन हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। जैसे कि मैंने आपको कहा सर कोई पेपर आपका खराब हो गया, एससीएम का पेपर से एग्जांपल आपका खराब हो गया, आपने कहीं और से क्लासेस ली, पेपर खराब हो गया, क्योंकि हमसे क्लासेस ली होती और पढ़ा होता तो एससीएम का पेपर टफ था नहीं। तो सर से एग्जांपल ठीक है, एससीएम के लिए आपका पेपर खराब हो गया, लेकिन आपको लगता है कि सर एससीएम के अंदर फिफ्टी परसेंट चीजें तो मुझे क्लियर थी, फिफ्टी परसेंट चीजों में मुझे डाउट था, तो आपको लगता है आप दो महीने में वो फिफ्टी परसेंट चीजें कवर कर लोगे, तो आप दो महीने की वैलिडिटी ले लो। आपको लगता है सर मुझे तो एक दो चैप्टर में ही दिक्कत थी, देखो चैप्टर तो हम प्रोवाइड नहीं कराते, बट आप उस सिचुएशन में एक महीने की वैलिडिटी के लिए हमारी क्लासेस ले सकते हो। जितनी वैलिडिटी होगी उस वैलिडिटी में आप अनलिमिटेड नंबर ऑफ व्यूज हमारी क्लासेस के देख सकते हो। हमारी जो क्लासेस है वो एंड्रॉइड पे भी चल जाती है, विंडो पे भी चल जाती है और इवन आईओएस पे भी आपकी क्लासेस प्ले करवा देंगे। अगर आपको एंड्रॉइड पे क्लासेस देखनी है आप हमारी mobile app डाउनलोड कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको विंडो पे क्लासेस देखनी है आप हमारी वेबसाइट पे जाइए, वहां पे ऑर्डर प्लेस कर दीजिए। आपको अगर आईओएस पे क्लासेस देखनी है तो बेटर है कि आप हमें कांटेक्ट कर लीजिए, हम आपको आईओएस की प्रोसीजर अलग से बता देंगे। हंड्रेड परसेंट डाउट सपोर्ट रहता है हमारी क्लासेस का, हंड्रेड परसेंट डाउट सपोर्ट। और डाउट सपोर्ट जो है most of the recorded classes के जो टीचर्स हैं वो व्हाट्सएप के थ्रू डाउट लेते हैं। हम व्हाट्सएप के थ्रू तो डाउट लेते ही है, साथ में कॉलिंग टाइम भी है। इवनिंग में सिक्स टू सेवन के बीच में आप हमें कॉल करके अपने डाउट क्लियर कर सकते हो।
एग्जाम से पहले हम आपको मैराथन प्रोवाइड कराते हैं, रिवीजन क्लासेस प्रोवाइड करवाते हैं, जो कि आपके लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल होती है। बच्चों के रिव्यूज आप हमारे यूट्यूब चैनल पे पढ़ सकते हो रिवीजन क्लासेस को लेकर भी। साथ में हम आपको सजेस्टेड आंसर भी डिस्कस करते हैं। इवन इंस्टीट्यूट के सजेस्टेड आंसर आने से पहले हम आपको अपने सजेस्टेड आंसर प्रोवाइड करा देते हैं। तो डिटेल में हम आपके साथ सजेस्टेड आंसर डिस्कस करते हैं क्वेश्चन पेपर्स के। जो institute model question paper release करते हैं उनके सॉल्यूशन हम आपके साथ डिटेल में डिस्कस करते हैं। एग्जाम से पहले वाले दिन बच्चों को काफी दिक्कत रहती है कि सर सिलेबस बहुत बड़ा है तो हमें क्या पढ़ना चाहिए, तो हम आपको one day before exam strategy भी आपके साथ शेयर करते हैं, ताकि आप अपने जो रिवीजन है one day before exam revision को प्लान कर सको बेटर तरीके से। इसके अलावा हमारी जो क्लासेस है आपको गूगल ड्राइव के थ्रू मिल जाएगी। अगर आपके पास इंटरनेट फैसिलिटी अच्छी है, वाईफाई है तो गूगल ड्राइव प्रेफर करो, अदरवाइज आप पेन ड्राइव के लिए भी जा सकते हो। आपको ई बुक ऑप्शन भी मिल जाएगा। ई बुक ऑप्शन में क्या होता है, आपके सेवन हंड्रेड रुपीज बच जाते हैं जो हम बुक्स के लिए चार्ज करते हैं। अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो प्रिंटेड बुक अफोर्ड कर लो, सेवन हंड्रेड हम उसके लिए एक्स्ट्रा ही चार्ज करते हैं हमेशा। test series आपको मिलेगी, फ्री test series रहेगी जो भी हमारे रजिस्टर्ड स्टूडेंट है उनके लिए। एग्जाम से पहले दो से ढाई महीने पहले हम आपके लिए test series लेकर आ जाते हैं। तो सर एक फुल फ्लेज आपको पैकेज मिलता है हमारी तरफ से, जो कि हंड्रेड परसेंट सपोर्ट है। अगर आप डिसिप्लिन के साथ स्टडी करते हो इस सिचुएशन में, कोई रोक नहीं सकता आपको पास होने में और अच्छे मार्क्स लाने में। अगर आपको लाइव क्लासेस, ये रिकॉर्डेड का बताया मैंने, अगर आपको लाइव क्लासेस लेनी है या फेस टू फेस के लिए जाना है, आप हमें कांटेक्ट कीजिए। कॉन्टैक्ट नंबर ये है। आपको लाइव क्लासेस और फेस टू फेस क्लासेस की डिटेल भी मिल जाएगी। फेस टू फेस क्लासेस हमारी केवल और केवल दिल्ली में अवेलेबल होती है और लाइव क्लासेस आप कहीं पे भी बैठकर देख सकते हो। लाइव क्लासेस जो कंडक्ट की जाती है वो दिल्ली से ही कंडक्ट की जाती है। तो सर आपको अगर हमारी क्लासेस बाई करनी है तो आप हमें कांटेक्ट कीजिए double eight six zero six three double six double six पे। रिकॉर्डेड चाहिए, लाइव क्लासेस चाहिए, फेस टू फेस, इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हो। अगर आपको डायरेक्टली क्लासेस लेनी है और मोबाइल में क्लासेस देखनी है, मोबाइल का मतलब यहाँ पे एंड्रॉइड है, ध्यान रखना। अगर आपको अपने एंड्रॉइड मोबाइल पे क्लासेस देखनी है, आप play store पे जाइए, play store से हमारा mobile app डाउनलोड कर लीजिए, जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है, और वहां पे स्टोर सेक्शन में आपको जो क्लास चाहिए, जितनी वैलिडिटी के लिए चाहिए, आप वहां से डायरेक्ट बाई कर लो। जैसे ही आप बाई करोगे इमीडिएट बेसिस पे आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएगी। अगर आपको हार्ड कॉपी चाहिए इस नंबर पे कांटेक्ट कर लेना, क्योंकि mobile app में आपको हार्ड कॉपी का कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा, सॉफ्ट कॉपी का मिलेगा। सॉफ्ट कॉपी वहां पे क्लासेस के साथ फ्री ऑफ कॉस्ट है। हार्ड कॉपी चाहिए इस नंबर पे कांटेक्ट करके आप ऑर्डर प्लेस कर सकते हो।
आपको लैपटॉप में क्लासेस देखनी है या तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर लीजिए, या फिर वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, उस पे जाके आप अपना ऑर्डर प्लेस कर दीजिए। लिंक आपको 24 आवर्स के अंदर अंदर रिसीव हो जाएगा क्लासेस का, और हार्ड कॉपी अगर आपने ऑर्डर की होगी वहां पे तो 48 आवर्स में हम डिस्पैच कर देते हैं। बाकी आपका कौन सा सिटी है उसके अकॉर्डिंगली आपके पास within one week hard copy भी पहुंच जाती है। आपको हमारे डेमो लेक्चर देखने हैं तो जिस यूट्यूब चैनल पे आप ये वीडियो देख रहे हो उसी यूट्यूब में प्लेलिस्ट में चले जाइए और जिस प्लेलिस्ट की, जिस सब्जेक्ट की, जिस ग्रुप की आपको डेमो देखने हैं वो डेमो आप वहां पे देख लीजिए। फिर भी अगर आपको किसी भी डेमो वगैरह के रिगार्डिंग कोई इश्यू आता है तो आप हमें इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप चाहो तो mobile app में चैट बॉक्स भी है, mobile app में जाके चैट बॉक्स के थ्रू भी आप चैट करके हमसे डिटेल्स वगैरह की डिमांड कर सकते हो। तो सर सिंपल सी बात, कहानी यही है सारी की सारी कि हमारी क्लासेस में बेस्ट ऑप्शन जो है वो ये वाला ऑप्शन जो है वो आपको शायद ही कोई प्रोवाइड कराता हो। मैं ये नहीं कहूंगा कि शायद कोई प्रोवाइड नहीं कराता है इंडस्ट्री में, लेकिन मुझे आइडिया नहीं है। मोस्ट ऑफ द टीचर्स जो है वो आपको इस टाइम पे दिसंबर 24 के लिए क्लासेस प्रोवाइड करा रहे होंगे, प्राइस चार्ज कर रहे होंगे कम से कम 5000, 6000, 7000 रुपए, 8000 रुपए, 9000 रुपए, 10000 रुपए। लेकिन सर अगर आपने ऑलरेडी पेपर दिए हुए हैं और आपको लगता है कि मुझे तो वन मंथ सफिशिएंट है, या फिर आपने पेपर नहीं भी दिए हुए, आपको लगता है कि सर मैं से एग्जांपल 150 घंटे का एक कोर्स है C C M A inter cost accounting का, आपको लगता है सर तीन महीने मेरे लिए सफिशिएंट है, तीन महीने में मैं पढ़ भी लूंगा, नोट्स वगैरह सब बन जाएंगे, आप क्यों दिसंबर 24 के लिए जाते हो, आप तीन महीने की वैलिडिटी के लिए चले जाइए। और टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है। ये जो मैंने स्ट्रेटजी बताई है ये कॉमन तरीके से बताई है। अगर आपको लगता है कि आपकी सिचुएशन इससे अलग है, आपकी सिचुएशन इससे अलग है, जैसे अभी कल ही मेरे पास मैसेज आया एक बच्चे का, सर बहुत ग्रुप दिए हैं, स्ट्रेटजी बताओ क्या करूं, तो क्या करूं मैंने बता दिया। अगर आपकी सिचुएशन इससे थोड़ी अलग है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, या फिर आप चाहो तो हमें इस नंबर पे भी व्हाट्सएप कर सकते हो अपनी सिचुएशन, जो भी GUIDANCE हमारी तरफ से पॉसिबल होगा वो हम आपको बिल्कुल बिल्कुल प्रोवाइड करवाने की कोशिश करेंगे। और हाँ, क्लासेस पे अभी हमारा डिस्काउंट चल रहा है, तो अगर आपको क्लासेस लेनी है तो एज सुन एज पॉसिबल 30 जून से पहले पहले आप ले लीजिए। जो क्लासेस आपको पांच हजार रुपए में मिलती है वो अभी अप्रॉक्स अप्रॉक्स आपको चार हजार के आसपास मिल जाएगी।
जो एससीएम आपको 8000 के आसपास मिलता है वो आपको इस टाइम पे आके 6000, 6500 के आसपास मिल जाएगा। बुक्स वगैरह पे डिपेंड करता है आपको बुक्स लेनी है कि नहीं लेनी। तो सर टाइम बिल्कुल भी वेस्ट मत कीजिए और एज सुन एज ऑर्डर अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कीजिए। क्लासेस लेनी है, mobile app डाउनलोड कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel का लिंक भी गिवन है, वो भी आप डाउनलोड करके रख लीजिए किसी भी अपडेशन वगैरह के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो this is all about for today, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.